नमस्कार साथियों, अस्सलाम वालेकुम। साथियों, आप लोगों के GIC उर्दू के सिलेबस में mantu का एक अफसाना है toba take singh। तो mantu के इस अफसाने का खुलासा आपको बताने से पहले सादत हुसैन mantu के बारे में मैं कुछ बता दूं आपको, तो आप ध्यान से सुनिएगा और नोट्स भी बनाते चलिएगा। सादत हुसैन mantu, इनकी पैदाइश लुधियाना में 1912 ईस्वी में हुई। सादत हुसैन mantu की पैदाइश लुधियाना में 1912 ईस्वी में हुई और इनका इंतकाल लाहौर में हुआ 1955 ईस्वी में। सबसे पहले तो यही देख लीजिए कि इनकी पैदाइश 1912 ईस्वी में लुधियाना में हुई और इनका इंतकाल 1955 ईस्वी में लाहौर में हुआ। आगे चलते हैं। mantu का असल नाम सादत हुसैन था। ठीक है, mantu का असल नाम सादत हुसैन था और कलमी नाम mantu था। सुनते रहिए साथियों, नोट्स भी बनाते रहें, वीडियो को कई बार देखेंगे और नोट्स बनाएंगे तो इंशाल्लाह बहुत अच्छी तरह से तैयार हो जाएगा आपका। आप लोगों से गुजारिश है, हमारा चैनल आप लोग सब्सक्राइब करते रहें और सब्सक्राइब करने के बाद बगल में बेल आइकॉन आएगा, उसको ज़रूर प्रेस करें। जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया हुआ है मैं उनको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और जो नए लोग हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है अभी, वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। तो आगे बढ़ते हैं। mantu का असल नाम सादत हुसैन, सादत हसन और कलमी नाम mantu था। mantu का असल नाम सादत हसन और कलमी नाम mantu था। इनके वालिद का नाम ग़ुलाम हसन, देखते रहिए, इनके वालिद का नाम ग़ुलाम हसन और वालदा का सरदार बेगम। ठीक है साथियों, अगले पॉइंट पर चलते हैं। mantu ने अपना अव्वलीन अफसाना तमाशा, देखते रहिए, के उन्वान से लिखा, जो बारी अली की अदारत में हफ्ता रोज़ा रिसाला खल्क के पहले शुमार, खल्क के पहले शुमारे 1943 में अमृतसर से शाया हुआ। ठीक है साथियों, एक बार इसको और पढ़ लें। mantu ने अपना पहला अव्वलीन अफसाना तमाशा के उन्वान से लिखा, जो बारी अली की अदारत में हफ्ता रोज़ा रिसाला खल्क के पहले शुमारे 1943 में अमृतसर से शाया हुआ। ठीक है साथियों, समझते भी चलिए, बहुत तेज़ पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, समझ के पढ़िए। तीसरा पॉइंट है, mantu को दरबार पागल खाने में दाखिल होना पड़ा। ठीक है, दो बार, सॉरी, mantu को दो बार पागल खाने में दाखिल होना पड़ा।
अगले पॉइंट पे चलते हैं। mantu का अफसाना तरक्की पसंद और बदतमीज़ एक तंजिया अफसाने हैं, ठीक है। अगला पॉइंट, mantu का वाहिद नावल बगैर उन्वान के, ठीक है, mantu का वाहिद नावल बगैर उन्वान के नाम से उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में शाया हुआ। ठीक, आगे चलते हैं। mantu के अफसानवी मजमुए देखिए, mantu के अफसानवी मजमुए देखिए, यहाँ यहाँ पर देखने और समझने की बात है। आतिश पारे पहला, उसके बाद धुआं, फिर लज्जत संग, फिर सियाह हाशिए, चुगत, ठंडा गोश्त, फंदने, बादशाहत का ख़ात्मा, नमरूद की खुदाई, रत्ती माशा तोला और शिकारी औरतें वगैरह। ठीक है साथियों, ये क्या है? ये mantu के अफसानवी मजमुए हैं। आगे चलते हैं। mantu के मशहूर अफसाने, mantu के मशहूर अफसाने देख लीजिए। नया कानून, काली सलवार, मिश्री की डली, गरम सूट, खूनी थोक, बू, खूनी थूक, बू, बापू गोपीनाथ, ठंडा गोश्त, नंगी आवाज़ें, खुशियाँ, यजीद, टीटोवाल का कुत्ता, खोल दो, मोजेल। तो ये सब क्या हैं? ये mantu के मशहूर अफसाने हैं। मोहम्मद भाई, toba take singh, टेढ़ी लकीर, ठीक है, खुशबूदार तेल, मैना बाज़ार, वो लड़की, अंजाम बखैर, मेरा नाम राधा, जानकी, ब्लाउज, राम खिलावन, हत्तक और शैतान वगैरह। ये क्या है? ये mantu के मशहूर अफसाने हैं। और ऊपर क्या हमने कहा था, अफसानों का मजमुआ है ये। एक एक मजमुए में कई कई अफसाने होंगे, तो ये अफसानों का मजमुआ है ऊपर वाला, और नीचे है मशहूर अफसाने जो मशहूर हुए हैं mantu के। और इनमें एक अफसाना है toba take singh, जो आपके सिलेबस में दिया हुआ है। तो इस toba take singh के बारे में हम अभी बताएंगे आपको। आगे चलते हैं। mantu का अफसाना toba take singh के अहम किरदार। toba take singh, असल नाम इसका क्या है? बिशन सिंह है। तो अगले पेज पे चलते हैं, फिर से ऊपर से पढ़ दे रहे हैं। अमृत कौर फजल दीन टोबा टेक से toba take singh का ये दोस्त है, रूप कौर और बलबीर सिंह। तो रूप कौर कौन है? ये toba take singh की बहन है। तकसीम हिंद के मौजू पर mantu के अहम अफसाने। जब भारत और पाकिस्तान का तकसीम हुआ उस समय mantu ने कुछ अहम अफसाने लिखे, जैसे toba take singh, मौजील, ठंडा गोश्त, खोल दो, वो लड़की, राम खिलावन। और देखिए जो काली सलवार, काली सलवार है साथियों, ये देखिए काली सलवार, धुआं, बू, ठंडा गोश्त, खोल दो, और इन सब पर देखिए खोल दो, ठंडा गोश्त, धुआं और काले सलवार, इन सब तक पर बारी बारी से मुकदमा चला। तो पूछ लेता है कि mantu के कौन से अफसानों पर या कौन से ड्रामों पर मुकदमा चला, ठीक है। तो काली सलवार, ये धुआं, बू, ठंडा गोश्त और खोल दो, इन पांच, देखिए एक दो तीन चार पाँच, इन सब पर बारी बारी से आगे पीछे मुकदमा चला। फिर अगला है mantu के ड्रामों के मजमुए। हमने ऊपर देखा था अफसानों के मजमुए और ये है ड्रामों के मजमुए। तो ड्रामों के मजमुए देख लीजिए आप, आओ, जनाजे, नीली रंगीन, तीन औरतें, शैतान। mantu के खाकों के मजमुए देखिए, गंजे फरिश्ते, नूर जहां, सरवर जहां, लाउड स्पीकर। तो कौन कौन से खाके हैं, कौन कौन से ड्रामे हैं और किन पर मुकदमा चला है, इन सब को आप देख लीजिए और नोट्स भी बनाते रहिएगा। mantu खुदा तेरे कलम में और जहर भर दे, ये किसने कहा? ये कृष्णचंद्र ने कहा, mantu के लिए कहा। तो कुछ लोगों ने mantu की तारीफ भी की है, ठीक है। तो देख लीजिए, mantu खुदा तेरे कलम में और जहर भर दे, ये कृष्णचंद्र ने कहा। दूसरा है मोहम्मद हसन ने mantu को उर्दू का बर्नार्ड शा कहा। तो पूछ लिया जाता है कभी कभी प्रश्न में, सवाल में, कि उर्दू का बर्नार्ड शा मोहम्मद हसन ने किसको कहा था, या mantu को उर्दू का बर्नार्ड शा किसने कहा था। यहीं से दो प्रश्न बन गए। अब है जिन्स ने सादत, जिन्स ने सादत हसन mantu के यहाँ मज़हब की जगह ले ली है, ये किसने कहा? ये अजीज़ अहमद ने कहा है। अजीज़ अहमद ने कहा है। क्या कहा है कि जिन्स ने सादत हसन mantu के यहाँ मज़हब की जगह ले ली है। तो ये था mantu के बारे में थोड़ा सा मुख्तसर खुलासा mantu के बारे में। उन्होंने उनके शेरी उनके अफसानवी मजमुए, उनके खाका के मजमुए और उनके जो भी ड्रामे हैं, ड्रामों के मजमुए, तो इन सब के बारे में आपने जान लिया। लेकिन आपके सिलेबस में जो टोबा टोक toba take singh एक इनका अफसाना है, toba take singh, इस अफसाने का खुलासा पूछा है और बताया हुआ है और आपके सिलेबस में दिया हुआ है कि इसको आपको पढ़ना है। तो मैं आपको toba take singh जो है mantu का लिखा हुआ, इसका खुलासा आपको सुनाऊंगा।
तो साथियों, toba take singh के किरदारों से पहले आप रूबरू हो जाइए। toba take singh के किरदारों से एक किरदार है बिशन सिंह, और बिशन सिंह तो असल नाम है, और इन्हीं बिशन सिंह को toba take singh कहा जाता है। इन्हीं बिशन सिंह को toba take singh कहा जाता है। एक लोग हैं दूसरे किरदार मोहम्मद अली, जो अपने आप को क्या कहते हैं, मोहम्मद अली जिन्ना। एक और लोग हैं जो अपने आप को खुदा कह, कहते हैं, ठीक है, खुद खुद को खुदा कहने वाला पागल। असल में मैं इसकी स्टोरी आपको बताने वाला हूं, तो इसलिए सबसे पहले किरदारों को देख लूँ, देख लो। रूप कौर, रूप कौर हैं इन्हीं बिशन सिंह की या toba take singh की बहन है बिशन सिंह की, ठीक है ये। और एक है बारह सालों से ज़मींदार अखबार पढ़ने वाला पागल, ठीक है। अब कहानी सुनिए। जब भारत और पाकिस्तान का तकसीम हुआ, सुनते रहिए साथियों, जिससे कहानी आपको याद हो जाए। तो जब भारत और पाकिस्तान का तकसीम हुआ, उस समय mantu का ये मानना है कि सिवाय सियासी लोगों के अलावा और तकसीम में किसी लोगों को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, सिर्फ़ और सिर्फ नुकसान हुआ और सबको इस तकसीम का बहुत दुख था। यहाँ तक कि जो पागल रहते हैं, जो पागल हैं, उनको भी बहुत ज़्यादा परेशानी थी इस तकसीम से, उन वो भी सह नहीं पाए और अपनी जान दे दिए। तो इस toba take singh जो कहानी है, जो अफसाना है, इसमें सिर्फ पागलों के बारे में बताया गया है और उनके जज्बातों को जाहिर किया गया है और ये बताया गया है कि इनको भी तकसीम से होने वाले दर्द का एहसास है और ये अपना एहसास कैसे जाहिर करते हैं। तो उस समय जब तकसीम हुआ तो ये हुआ कि भारत में, हिंदुस्तान में जितने भी पागल हैं मुसलमान, उनको पाकिस्तान भेज दिया जाए और पाकिस्तान में जितने भी पागल हैं हिंदू या सिख, उनको भारत भेज दिया जाए, यानी हिंदुस्तान भेज दिया जाए। अब ये खबर जो है फैल गई। खबर जब फैल गई तो हर सूबे में पहुंची, चाहे वो भारत हो, हिंदुस्तान, चाहे वो पाकिस्तान हो। जब ये खबर उड़ते उड़ते लाहौर के एक पागल खाने में पहुंची तो वहाँ के पागल बहुत परेशान हो गए और उनके अंदर जो है एक छटपटाहट छटपटाहट जो है मच गई। बहुत ही परेशान हुए। भले ही वो पागल थे, लेकिन उनके भी दिल में एहसास था कि अभी तो हम हिंदुस्तान में थे, ये अभी पाकिस्तान कैसे पहुंच जाएंगे, ये क्या है, पाकिस्तान क्या है। बहुत सारे पागल थे उसमें, अलग-अलग किस्म के पागल थे। तो एक पागल थे जिनका नाम था बिशन सिंह, लेकिन असल नाम इनका बिशन सिंह था और इनको toba take singh लोग कहते थे, नाम पड़ गया था। क्यों नाम पड़ गया था? ये एक गांव में रहते थे, उस गांव का नाम toba take singh था और ये अपनी ज़मीन से, अपने जो है वतन से इतनी मोहब्बत करते थे कि इनका नाम toba take singh पड़ गया। इनके गांव के नाम पर इनका नाम toba take singh पड़ गया। दूसरे पागल थे एक मोहम्मद अली, जो अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना कहते थे, ठीक है। तो ये भी एक पागल थे। एक पागल और थे जिनको लोग खुदा का जो है कहते थे, ये अपने आप को कहते थे हम खुदा हैं। इस इनके अलावा एक किरदार और हैं रूप कौर। ये रूप कौर बिशन सिंह यानी toba take singh की बहन है। और एक पागल और था जो बारह सालों से ज़मींदार अखबार पढ़ने वाला पागल था। ज़मींदार अखबार का नाम है, तो उस अखबार को बारह सालों से एक और पागल पढ़ता था। बाकी और बहुत सारे पागल थे, दुनिया भर के पागल थे। चूँकि पागल खाने में बहुत सारे पागल रहते हैं, तो ये जो किरदार हैं अहम, उन्हीं को उन्हीं का नाम जो है हमने बताया है आपको। बाकी बहुत पागल थे वहाँ। कुछ ऐसे पागल भी थे जो आ, असल में पागल नहीं थे, उनके घर वालों ने उनको इस वजह से पागल खाने रिश्वत देकर भेजा था कि इनको आ, असल में वो मुजरिम थे, कोई मर्डर किए हुए था, तो कोई किसी जुर्म किए हुए था, तो कोई अलग अलग जुर्म किए हुए थे और उनको किसी को फांसी होने वाली थी, किसी को सज़ा मिलने वाली थी, किसी को जो है उम्र कैद होने वाली थी, तो उनके घर वालों ने उनको रिश्वत देकर पागल खाने भिजवा दिया था। बहरहाल वो सही थे। अच्छा, तो जब ये खबर पागल खाने पहुंची तो बहुत सारे पागल परेशान हो गए और एक दूसरे से ये पूछने लगे कि पाकिस्तान कहाँ है, पाकिस्तान कहाँ है, पाकिस्तान कहाँ है। तो अब एक दूसरे से वो यही सवाल पूछते रहते थे। एक पागल ऐसा भी था जो इतना ज़ोर से नारा लगाया, इतना ज़ोर से नारा लगाया पाकिस्तान जिंदाबाद का कि वो फिसल कर गिर पड़ा और बेहोश हो गया। एक पागल और था जो झाड़ू लगाने के लिए बाहर आया आता था रोज़, और एक जब आया बाहर अगले दिन तो झाड़ू लगाते लगाते वो पेड़ पर चढ़ गया और दो तीन घंटा तक हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मुद्दे पर उसने तकरीर दी। और उसके बाद जब उसका थोड़ा सा जोश ठंडा हुआ तो वो नीचे उतरा और अपने हिंदू भाइयों से और सिख भाइयों से गले मिला। तो ऐसे भी पागल थे। और एक पागल थे जो बारह सालों से ज़मींदार अखबार पढ़ रहे पढ़ पढ़ते थे। उन्होंने भी जब ये सुना कि अभी तक हम पाकिस्तान हिंदुस्तान में थे या हम पाकिस्तान में हैं और हिंदुस्तान कैसे पहुंच गए, या हम अगर पाकिस्तान में हैं तो हिंदुस्तान कैसे पहुंच गए, या अगर पाकिस्तान हिंदुस्तान में हैं तो पाकिस्तान कैसे पहुंच गए। तो यही सब मसला था। इनमें एक था toba take singh जो पागल तो था, घर से परेशान होकर, घर से जो है इसका दिमाग ख़राब हो गया था, तो इसलिए लोगों वहाँ घर वालों ने इसको पागल खाने भेज दिया। बहुत ही शांत था, बहुत ही सुलझा हुआ इंसान था। इसका असल नाम बिशन सिंह था। ये अपने वतन से बहुत मोहब्बत करता था। लोगों से जो है बात बातचीत ज़्यादा नहीं करता था, ना किसी से लड़ाई करता था। अपने ही धुन में लेटा रह लेटता नहीं था, ये लेटता नहीं था, खड़ा रहता था, हमेशा खड़ा रहता था, चला करता था और टहला करता था, लेकिन ये लेटता नहीं था। चलते चलते खड़े होते होते इसके पाँव में छाले पड़ गए थे। जब कभी थक जाता था तो दीवार के सहारे टेक ले लेता था, लेकिन ये लेटता नहीं था। जब इसको भी ये पता चला कि हम हिंदुस्तान में हैं और पाकिस्तान पहुंच जाएंगे, तब इसको बहुत दुख हुआ, बहुत दुख हुआ। और ये अपनी वतन से चूँकि बहुत ही मोहब्बत करता था, और जब अंग्रेज़ अधिकारी या उस समय जो भी पागल खाने के अधिकारी थे, जब इन लोगों ने बताया कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान का तकसीम हो गया है, तब इसको बहुत दुख हुआ और बहुत परेशान हुआ ये। फिर जो है उसमें पागल खाने में बहुत सारे पागल ऐसे भी थे जो अंग्रेज़ थे, मतलब जब अंग्रेज़ों का समय था उस समय जो अंग्रेज़ पागल थे वो पागल खाने में थे। अब तो अंग्रेज़ चूँकि चले गए थे, तो वो इस चिंता में थे कि हमें रोज़ जो है ब्रेकफास्ट कैसे अच्छा मिलेगा, अब तो अंग्रेज़ चले गए, अब हमको कौन ब्रेकफास्ट देगा। तो तमाम अलग अलग किस्म के पागल थे। उनमें से ये जो बिशन सिंह थे, toba take singh, इनको अपने गांव से, अपने वतन से बहुत मोहब्बत थी। जब पाकिस्तान लाहौर से हिंदुस्तान, हिंदुस्तान के पागलों को लाहौर भेजा जाने लगा और पाकिस्तान के पागलों को हिंदुस्तान भेजा जाने लगा, जो हिंदू और सिख थे, तो उनमें टेबा toba take singh को भी लाया जाने लगा। असल में ये आने वाले तो थे नहीं, क्योंकि ये अपने वतन से बहुत मोहब्बत करते थे। इनके गांव का नाम toba take singh था, तो इसीलिए इनको लोग toba take singh कहते थे। और जब इनको ज़बरदस्ती लाने लगे तो ये अड़ गए और खड़े हो गए कि हम नहीं जाएंगे। बहुत समझाने पर, बहुत बुझाने पर इनको किसी तरह से गाड़ी में लेकर आया गया बॉर्डर तक। बॉर्डर पर जब लाया गया तो ये गाड़ी से उतर नहीं रहे थे। गाड़ी से उतर नहीं रहे थे तो बहुत मिन्नतें की गईं। असल में इनको कोई मारता नहीं था, क्योंकि ये बहुत इनका किरदार साफ़ था और बहुत सीधे थे। इन्होंने किसी को नुकसान तक नहीं पहुंचाया था, पागल होने के बावजूद भी, और किसी से ये झगड़ा तक इन्होंने नहीं किया था, इसलिए इनको भी मारते भी नहीं थे कोई। तो बहुत मिन्नतें की, बहुत समझाने के बाद गाड़ी से किसी तरह से इनको पकड़ के बाहर निकाला गया। ये फिर भी बॉर्डर के उस पार हिंदुस्तान नहीं जा रहे थे। इनकी एक बहन थी रूप सिंह, वो जेल में कई बार इनसे मिलने आती रहती थी और वो इनको बहुत याद करते रहते थे रूप सिंह को।
रूप कौर, सॉरी, रूप कौर, रूप कौर को बहुत याद करते रहते थे। रूप कौर इनकी बिशन सिंह की बहन थी। अच्छा, जब इनको बॉर्डर पर लाया गया, इनको जब कहा गया कि आप उस तरफ जाइए तो ये नहीं आ रहे थे, बहुत मिन्नतें की गई, नहीं आए, तो ये ऐसी जगह चले गए, ऐसी ज़मीन पर चले गए जो वो बॉर्डर था बिल्कुल, ना वो हिंदुस्तान में था और ना ही पाकिस्तान में था। वहीं पर चले गए और मुंह के बल लेट गए और लेट गए और वहीं पर इनका इंतकाल हो गया, मतलब ये वहीं पर मर गए। तो mantu जो हैं, जिन्होंने लिखा है ये अफसाना, उन्होंने ये बताने की कोशिश की है कि तकसीम का फ़ायदा सियासी लोगों के अलावा और किसी भी आम जनता को या आम लोगों को नहीं था। यहाँ तक कि पागल भी अपनी जान दे देते थे तकसीम का नाम सुन कर के। पागल भी तकसीम का नाम सुनते थे, अगर ये चीज़ सुनते थे तो वो उनको भी बहुत तकलीफ़ होती थी और वो अपना अपनी जान तक दे देते थे, जैसे toba take singh ने किया। ना हिंदुस्तान में मरा, ना पाकिस्तान में मरा, दोनों के बॉर्डर पे बीच पे मरा और इसने अपनी जान दे दी। इससे ये साबित होता है, उन्होंने ये साबित किया कि तकसीम जो हुआ था हिंदुस्तान पाकिस्तान का, वो किसी भी व्यक्ति को पसंद नहीं था, किसी भी आदमी को पसंद नहीं था। यहाँ तक कि पागल भी इस तकसीम से नफ़रत करते थे। कोई भी अपने वतन को छोड़ के जाना नहीं चाहता था, सिवाय सियासतदारों के, और किसी को कोई फ़ायदा नहीं था। अच्छा, जेल में जब ये थे toba take singh, तो इनसे एक पागल ने, इन्होंने एक पागल से पूछा मौलवी साहब से कि मौलवी साहब ये बताइए पाकिस्तान क्या होता है? तो मौलवी साहब ने कहा कि हिंदुस्तान में एक जगह है जहाँ पर उस्तुरे बनते हैं, वही पाकिस्तान है। तो मतलब अलग, अब सिर्फ ये toba take singh जो है वो पूरे पागलों की कहानी है। सारी कहानी आप पढ़ेंगे तो कोई मतलब नहीं है। इनके किरदारों को याद रखिए और इस कहानी का मेन मकसद याद, याद रखिए। मेन मकसद क्या है और इनमें किरदार कौन-कौन से हैं। इनमें किरदार बिशन सिंह हैं, इन्हीं को लोग toba take singh के नाम से जानते हैं। मोहम्मद अली जिन्ना एक पागल है, मोहम्मद अली, वो अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। और एक ऐसे भी पागल हैं जो अपने आप को खुदा कहते हैं। और रूप कौर हैं जो बिशन सिंह की बहन हैं। और एक ऐसे भी पागल हैं जो बारह सालों से ज़मींदार अखबार पढ़ते हैं। ठीक है, तो ये पूरी कहानी पागलों की कहानी है और इसमें सिर्फ एक ही सबक दिया गया है लोगों को, mantu ने दिया है लोगों को कि हिंदुस्तान और तकसीम, हिंदुस्तान और पाकिस्तान का तकसीम जब हुआ तो उस तकसीम के समय सारे अवाम को तकलीफ़ हुई, यहाँ तक कि पागलों को भी तकलीफ़ हुई, सिर्फ एक ही ओहदेदारों को तकलीफ़ नहीं हुई। वो कौन थे? वो सियासतदार लोग थे, सिर्फ उन्हीं को तकलीफ़ नहीं हुई क्योंकि उनका मकसद यही था, उनका मकसद निकल रहा था तकसीम करने से, तो उन्होंने तकसीम कर दिया, बाकी और किसी को कोई फ़ायदा नहीं था। पागल अगर हैं तो वो भी ना अपनी जान दे देते थे तकसीम का नाम सुन करके। तो इसीलिए mantu ने ये बताने की कोशिश की है। तो ठीक है साथियों, आपने जो है मुख्तसर खुलासा toba take singh का सुना। किरदारों को ध्यान में रखिएगा। बिशन सिंह किरदार हैं, इन्हीं को toba take singh कहा जाता है। मोहम्मद अली एक किरदार हैं जो अपने आप को मोहम्मद अली जिन्ना कहते हैं। ख़ास ख़ास किरदार यही हैं। एक किरदार हैं जो अपने आप को खुदा कहते हैं, एक और किरदार हैं जो बारह सालों से ज़मींदार अखबार पढ़ते हैं। एक बिशन सिंह की एक बहन है रूप कौर, जो बिशन सिंह की बहन है। ये सब में मतलब अहम किरदार हैं और पूरा खुलासा आपने सुना और इसमें और कुछ नहीं है। कहानी तो बहुत बड़ी है, लेकिन मेन खुलासा यही है। संदेश जो आपको मिला, सबक जो आपको मिला, यही मिला। mantu ने क्या सबक देने की कोशिश की है और ये कहानी किस पर आधारित है, मतलब किस पर बेस्ड है ये कहानी, आप लोग समझ गए अच्छे से। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद आखिर तक वीडियो देखने के लिए साथियों। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम।